तो प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लेकर के आए हैं बंधन ऊर्जा। ये बोर्ड में एक नंबर में बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है। तो देखिए, समझते हैं इसको। तो जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी नाभिक में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहते हैं। कौन रहते हैं? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहते हैं। और ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन नाभिक के अंदर एक बल के द्वारा बंधे रहते हैं। क्या होते हैं? एक बल के द्वारा बंधे रहते हैं। इस बल को हम क्या कहते हैं? नाभिकीय बल कहते हैं। क्या कहते हैं? नाभिकीय बल। इसका मतलब हम कहेंगे कि नाभिक के अंदर न्यूट्रॉन प्रोटॉन जो हैं वो बंधे रहते हैं। अब एक चीज सोचो थोड़ी देर एग्जाम्पल के लिए। हमने कहा कि किसी गांव के तबेले में कौन रहता है? वहां पर जानवर किसी खूंटे से क्या होते हैं? बंधे रहते हैं। अब उनको अगर किसी रस्सी से निकाल करके तुमको बहुत दूर तक भगाना है तो उसके लिए एक तुम्हें ऊर्जा खर्च करनी पड़ेगी, यानी कि एक न एक ऊर्जा की तुम्हें जरूरत होगी। बस इसी ऊर्जा को हम क्या कहेंगे समझने के लिए? बंधन ऊर्जा। फिर यहाँ देखेंगे आपको बढ़िया समझ आएगा। तो इसी प्रकार आपने देखा कि नाभिक के भीतर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं और ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन एक बल द्वारा बंधे रहते हैं। इसे हम लोग नाभिकीय बल कहते हैं। अगर आपने हमारा नाभिकीय बल वाला लेक्चर नहीं देखा तो उसे देखिए, मज़ा आ जाएगा। तो ये नाभिकीय बल द्वारा बंधे रहते हैं। अब अगर इन न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को अनंत दूरी तक अलग करना हो, इन्हें अनंत दूरी तक हमें क्या करना हो? अलग करना हो, तो अलग करने के लिए हमें एक ऊर्जा की जरूरत पड़ेगी। अब वो ऊर्जा लगभग कितनी होनी चाहिए? जितना नाभिकीय बल लग रहा है उससे ज़्यादा ही होनी चाहिए। तो एक न-, हम कहेंगे ऊर्जा की ज़रूरत, या कहो एक निश्चित ऊर्जा की, या कहो एक न्यूनतम ऊर्जा की, मतलब कम से कम ऊर्जा की ज़रूरत पड़ेगी। बस इसी को क्या कहते हैं? बंधन ऊर्जा कहते हैं। इसी ऊर्जा को क्या कहते हैं? बंधन ऊर्जा कहते हैं। आइए देखिए, वही लिखा है क्या कि एक स्थायी नाभिक में, एक स्थायी नाभिक में कौन रहता है? अभी हमने कहा कि न्यूट्रॉन रहते हैं और प्रोटॉन रहते हैं। और ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन जो हैं एक बल के द्वारा बंधे रहते हैं, उसे नाभिकीय बल कहते हैं। तो न्यूट्रॉन एवं प्रोटॉन होते हैं जो कि नाभिकीय बल द्वारा परस्पर बंधे रहते हैं, जो कि नाभिकीय बल द्वारा परस्पर बंधे रहते हैं। और इन्हें, इन्हें किसको? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को एक दूसरे से दूर करने के लिए एक निश्चित ऊर्जा की आवश्यकता होती है, लेकिन वो दूर कहाँ तक? अनंत दूरी तक दूर करने के लिए। तो एक दूसरे से अनंत दूरी तक करने के लिए, या कहो एक दूसरे से दूर करने के लिए एक निश्चित ऊर्जा की आवश्यकता होती है। या डेफिनेशन में ऐसे लिख लो, एक न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। बस इसी न्यूनतम ऊर्जा को हम क्या कहते हैं? उस नाभिक की बंधन ऊर्जा कहते हैं। क्या कहते हैं? उस नाभिक की बंधन ऊर्जा कहते हैं। तो डियर एक बार पुनः, क्या नाभिक में कौन रहता है? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। किसके द्वारा बंधे रहते हैं? नाभिकीय बल के द्वारा बंधे रहते हैं। अब इन्हें अगर हमें अनंत दूरी तक एक दूसरे को, किसको? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को अलग करना हो तो हमें एक निश्चित ऊर्जा की जरूरत पड़ेगी। बस इसी को हम क्या कहते हैं? बंधन ऊर्जा कहते हैं। तो बच्चों आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।